जंगें हमेशा इनसानों के खिलाफ लड़ी जाती हैं लेकिन कुछ जंगें ऐसी भी हैं जो के एनिमल्स के खिलाफ लड़े गई थी और यह जंगें क्यों होई थी कब होई थी किसलिए होई थी भी भी थी या नहीं होई थी चलिए मैं आपको बताता हूं 1932 में आउस्ट्रेलिया में एम्मूज जो कि एक फ्लाइटलस बर्ड ऑस्टिच की तरह के बर्ड हैं जो कि उड़ नहीं सकते उन्होंने आउस्ट्रेलिया की क्रॉफ्स का बहुत बुरा हाल कर दिया था यानि कि जितनी क्रॉफ्स लगाते थे उसे 10% भी नहीं मिलती थी क्योंकि एम्मूज उनका बहुत बुरा हाल करते थे आउस्ट्रेलिया इतना तंग गया कि उसने जंग का एलान कर दिया प्रॉपर जंग का और इस सोल्जर्स थी उनको मशीन गंस तक के हाई लेवल यानि एमूज जीत गए बर्ड्स प्रॉपर आर्मर्ड सोल्जर्स की खिलाफ लड़े और पूरे आस्ट्रेलिया की आर्मी से जीत गए यह असल मज़धार बात यह है और इसट्री मैसी बहुत सारी मज़धार बाते हुई जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं कि आज हमारे प तो हमें आज ही बता चलता है कि यार कई सदियों से खड़ा हुआ है लेकिन ऐसा क्यों है इसकी क्या हुआ जाए इसकी बज़ाए है कि उस दुमाने में कंक्रीर जो था उसको वोल्कैनिक एशिस से बनाया जाता था उसके अंदर खास अमांट आ दा दिया थी जिसकी वज़ यह चीज़ें कंक्रीट में डाली जाती है यह तो है हमारी हिस्टी का हाथ चलिए मैं आपको एक प्रेजेंट चीज़ बताता हूं कि क्लासिकल फिजिक्स के मताबिक कोई भी ऑब्जेक्ट जाए और दूसरे अब्जेक्ट यानि किसी बेरियर में से डिर्क्ली पेनेट्रे हैं ऐसा नहीं हो सकता लेकिन कॉवांट्म मेकानिकड्स जो है उसके अंदर यूद्ध क्रास्ट इसा हो सकता है PARTICLES BU Achers मैं से पेनिड्रेट होके जा सकते हैं टनल बना के जा सकते हैं जिसने भई हमारे फिजिक्स की दर्जियों उड़ा दे क्योंकि वाल सेप्चुरी ऐसा नहीं होना चाहिए लेकि ऐसा हो सकता है और जब हो फिजिक्स को ये बात मालूम होई तो बहुत सारे एकस्पेरिमेंट्स में अब उन्होंने ये चीज़ नोटिस ही है ना मज़ेदार बात और तो और एक और बड़ी मज़ेदार बात में आपको बताता हूं कि आपने टोटल फॉर स्टेट्स पड़ी होगी मैं फिफ्त पड़ी होगी जो कहें बी सी बोस आइंस्टाइन कंडन सेट लेकिन एक्टिट बगेर एनरजी लॉस के मूव कर सकते हैं क्योंकि मैं अगर सिंपल टां में बताऊं तो ये टाइम अपने आपको रिपीड कर सकते हैं यानि आप कैसे यह टाइम अपने लिए पाउस कर लेते हैं जब टाइम पाउस होगी तो अनरजी पाउस होगी तो लूज नहीं होगी लूज नियोंगे तो इंफिनिटली वो मूव कर सकते हैं पार्टिकल्स जो कि बड़ी दिमाग हैलाने वाली बात लगती है तो आज के लिए इतना दिमाग हैलाना काफी है अगरी फडियों मिलेंगे तब तक के लिए बाई